इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Telmed H 80 टैबलेट में दो दवाएं मौजूद हैं जो हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करती हैं। आमतौर पर इसका इस्तेमाल तब किया जाता है जब अकेले एक दवा ब्लड प्रेशर को प्रभावी ढंग से नियंत्रित न कर पा रही हो। ब्लड प्रेशर को कम करने से भविष्य में हार्ट अटैक या स्ट्रोक होने के आपके जोखिम को कम करने में मदद मिलती है। आप Telmed H 80 टैबलेट को भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं। Dose आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें। जब तक आपका डॉक्टर आपको रुकने के लिए न कहें तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है। इसमें डायूरेटिक यानी कि वाटर पिल होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है, इसलिए सोने के चार घंटे पहले इस दवा को लेने से बचना बेहतर रहता है। अगर आप बेहतर महसूस करने लगे हैं तब भी नियमित रूप से इस दवा का इस्तेमाल करें। आमतौर पर हाई ब्लड प्रेशर में लक्षण नहीं होते हैं और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका हार्ट अटैक या स्ट्रोक का जोखिम बढ़ सकता है। The most common side effect is dizziness. अन्य साइड इफेक्ट में थकान, मिचली आना, डायरिया यानी कि दस्त, फ्लू जैसे लक्षण, सांस की तकलीफ और हार्ट बीट में परिवर्तन शामिल हैं। बार बार पेशाब आना इस दवा का साइड इफेक्ट नहीं है। यही इस दवा का उद्देश्य है क्योंकि बार बार होने वाला यूरिनेशन आपके ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करता है। आपको अन्य साइड इफेक्ट का अनुभव हो सकता है, लेकिन अधिकतर दुर्लभ हैं। आप अपनी दवाओं के साथ आने वाले लीफलेट को ज़रूर पढ़ें और अगर आप साइड इफ़ेक्ट से परेशान हैं या उनमें सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपकी खुराक को एडजस्ट करना या किसी अन्य दवा को ट्राई करना संभव हो सकता है। डॉक्टर की सलाह के बिना है पोटेशियम सप्लीमेंट या सॉल्ट सब्स्टिट्यूट का इस्तेमाल न करें। गर्भावस्था या स्तनपान कराने के दौरान इस दवा को लेने का सुझाव नहीं दिया जाता है। अगर आपको किडनी या लिवर की बीमारी, हार्ट में समस्या या मधुमेह है तो आपको इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछना चाहिए। शराब पीना आपके ब्लड प्रेशर को कम कर सकता है और इससे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।